बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में। मैं Suraj raj। आज के इस वीडियो देखने वाले जो भी छात्र BA 2nd semester में है, Economics का Paper है और आप देख रहे हैं मैक्रो Economics. अब इसमें जिसे हम हिंदी में समझ कह सकते हैं समष्टि अर्थशास्त्र बोलते हैं, और ये 2022 में आने वाली क्वेश्चन बात करेंगे हम लोग। 2022 में आने वाले क्वेश्चन की। इन क्वेश्चनों को आप याद करके, इन क्वेश्चनों को याद करके आप 85% प्लस लाएंगे, मतलब कि आप 2022 के टॉपर बनने वाले हो। आपको जितने भी zoology, botany, chemistry, physics, math, हमने सारे इंपॉर्टेंट Bsc वालों के लिए, B.Com के सारे Paper के लिए important question डाल रखे हैं, BA के सारे important question डाल रखे हैं। आपका भाई बहन high school, inter, BA, BSc, BCom, M M S C, M Com, L Ed, B Ed वगैरह का कर रहा है तो या डी फार्मा, बी फार्मा कर रहा है, तो उनको बता दो कि Paper Hacker YouTube channel पर सब कुछ आपको मिल रहा है और साथ ही साथ आपको वहीं से तैयारी करनी चाहिए। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल नहीं होने दूंगा। जो क्वेश्चन दे रहा हूं भाई क्वेश्चन तैयार करके चले जाइए। ये 2022 में आने वाले क्वेश्चन है और आप 85% प्लस यहाँ से लाएंगे, ठीक है। और यहाँ देखिए आपका पहला क्वेश्चन हो जाएगा बेटा इसमें, और ये जो सारे के सारे आप इसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर पाएंगे। पीडीएफ जो हमारे नोट्स की पीडीएफ है, ठीक है, वो भी आप डाउनलोड कर चाहे, कर पाएंगे। और वो हमारा आपको Paper Hacker एक डॉट इन एक वेबसाइट है, याद रखना, Paper Hacker डॉट इन एक हमारी वेबसाइट है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उस पर आप टच करना है और आपको सब कुछ मिलने वाला है, समझ रहे हैं। चलो को अभी सब्सक्राइब करके रखिए। अब यहाँ देखिए ध्यान से, पहला क्वेश्चन आपके सामने है। पहला क्वेश्चन जो आपको याद करके जाना है, अपने बुक नोट्स गेस Paper पर टिक लगा लीजिए ना, वरना हमारे नोट्स को डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ है देखो समष्टि अर्थशास्त्र अथवा जिसे हम माइक्रो Economics कहते हैं, ये क्या होता है, इसको दूसरी भाषा में व्यावसायिक अर्थशास्त्र भी बोलते हैं। और इसकी जितनी शाखाएं हैं, जितने भागों में इसको बांटा गया है, उन प्रकारों को देख लेना है, शाखाओं को देख लेना है, समझ रहे हैं ना। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है राष्ट्रीय आय क्या होती है। राष्ट्रीय आय क्या होती है, इस क्वेश्चन को याद करेंगे। राष्ट्रीय आय के मापन में आने वाली कठिनाइयों का वर्णन करना है कि जो राष्ट्रीय आय होती है उसको मापने में कौन-कौन सी कठिनाई का सामना करना पड़ता है, उन सभी कठिनाइयों के बारे में आप याद करेंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है राष्ट्रीय आय लेखांकन का प्रस्तुतिकरण, मतलब कि जो राष्ट्रीय आय होती है उसका हम एक तालिका वगैरह कुछ लिखते हैं, मतलब लेखन का, लेखांकन का मतलब होता है लिखते हैं, रिटर्न करते हैं, उसका आपको प्रस्तुतिकरण करना है, किस तरीके से आप करेंगे। राष्ट्रीय आय का आधुनिक संकल्पना, जो आधुनिक संकल्पनाएं होती हैं राष्ट्रीय आय की, वो कौन-कौन सी हैं उनको आप याद करेंगे। उपभोक्ता जो फलन कह सकते हैं, फलन क्या होता है, उसके महत्व क्या होते हैं, याद करेंगे। और विनियोजन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये फलन और पूंजी, पूंजी की सीमांत क्षमता क्या होती है, ये आप याद करेंगे। 2022 में सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, एक भी बाहर नहीं जाएगा। किसी भी आप यूनिवर्सिटी से हैं, यूपी की किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, आपका फर्स्ट सेमेस्टर वाई हो गया है, सेकंड सेमेस्टर वाई हो गया है, सभी का। आपको डरने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैं आपके साथ हूं। संघर्ष करना होगा, थोड़ा मेहनत करनी होगी और ये सारे क्वेश्चनों के नोट्स आपको मिल जाएंगे बिल्कुल शॉर्ट में, वीडियो भी प्रोवाइड करा रहे हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजकोषीय नीति क्या होती है, उसके उद्देश्यों को याद करना है। राजकोषीय नीति के बारे में पढ़ लेना है। राजकोषीय नीति का अभिप्राय क्या है, उसके महत्व के बारे में, मतलब राजकोषीय नीति क्या है उसका अभिप्राय के बारे में और उसके महत्व के बारे में आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यापक बैंक कह सकते हैं साख का निर्माण किस प्रकार करती है। यह बहुत ज्यादा व्यापक बैंक जो होती है वो साख का निर्माण किस तरीके से करती है। साख का मतलब होता है शाखा का निर्माण किस तरीके से करती है, समझ रहे ना मेरी बात को। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, देखो यहां है फिशर, फिशर में मुद्रा परिमाप सिद्धांत की समीकरण आलोचना करनी है, समीकरण के बारे में लिखना है, साथ ही साथ उसकी आलोचना करनी है, ठीक है ना, आलोचना करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मुद्रा, मुद्रा के जो मुद्रा है, ठीक है, उसके परिमाण सिद्धांत के बारे में आपको बताना है और वो भी कौन सी समीकरण के द्वारा, वो है कैम्ब्रिज समीकरण के द्वारा प्रोसेस करना है, ठीक है। चलो उसके बाद में है ब्याज। ब्याज किसे कहते हैं, आप जानते हैं, कर ले लेते हैं, ब्याज हम देते हैं उसका, अपने मले मान लीजिए मैंने आपसे पैसा ले लिया और उसका ब्याज दे रहा हूं, तो ब्याज क्या होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहां देखो, मौद्रिक नीति का अर्थ क्या होता है, उसकी परिभाषा लिख देनी है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, वो है संतुलित ब्याज। देखो संतुलन ब्याज की बात करने वाले हैं। संतुलन ब्याज दर न केवल द्रव्य की पूर्ति एवं मांग में बल्कि बचतों और विनियोगों में भी बराबर होनी चाहिए, ये विवेचना करनी है। तो ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट रहेगा जो आपको विवेचना करने के लिए बार बार पूछता है। इसको आप नोट कर लीजिए या फिर हमारी वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। सारे important question मैं वेबसाइट पर डालता हूं, आप वहां जाकर भी वीडियो को देख सकते हैं। यहां देखिए बोला गया है विनियोग, कह सकते हैं विनियोग गुणक की धारणा को समझाइए कि जो आ, कह सकते हैं जो विनियोग गुणक होता है वो क्या होता है, उनकी धारणाओं को समझाना है। और गुणक से आप समझते क्या है, मतलब गुणक की परिभाषा क्या होती है, ये आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है मुद्रा स्फीति से आप क्या समझते हैं, इसके कारण, इसके उपायों के बारे, उपचारों के बारे में बताना है। मुद्रा प्रसार क्या होता है ये आपको बताना है। और फिलिप्स वक्र का उपयोगिता, मतलब फिलिप्स वक्र जो बनाया जाता है उसका उपयोग कहाँ होता है, ये हमें पता होना चाहिए, तभी उसके बारे में बना बना के लिख के आएंगे, ठीक है। ये है तरलता जाल को समझाइए और उसके साथ मुद्रा चलन वेग क्या होता है, ठीक है। ये है लागत, लागत जन्य जो स्फूति होती है उसके बारे में, उपभोक्ता फलन के महत्व ऊपर बता चुका हूं। ये है किम्स।
ठीक है, किन्स है ना है, ठीक है। तो किन्स का उपभोग संबंधी जो मनोवैज्ञानिक नियम था उस मनोवैज्ञानिक नियम को पढ़ लेना है, अच्छे तरीके से याद कर लेना इसको। लास्ट क्वेश्चन खत्म। ये देखिए, ये है फिशर द्वारा प्रतिपादित मुद्रा परिमाण, ऊपर बता चुका हूं फिशर द्वारा, छोड़ दीजिए। यहां देखिए ब्याज का एक नव कीन्सियन सिद्धांत का वर्णन करना है, ये आप अच्छे तरीके से देख लेना। बाकी आप इन क्वेश्चनों को याद करके पिचासी परसेंट प्लस लाएंगे। मैं आपसे वादा करता हूं कि आप यहां से फेल नहीं होने वाले हो। बाकी जिनके क्वेश्चन MCQ आ रहे हैं, मतलब कि बहुविकल्पीय क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वो हमारी पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना, MCQ वहां भी मिल जाएंगे और साथ ही साथ हम वीडियो भी प्रोवाइड करा देंगे आपको, ठीक है। चिंता करने की जरूरत नहीं है। चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना, दोस्तों को शेयर कर देना। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करो।